तो you can, and YouTube चैनल को सब्सकाइब करेंगे, दबाएब, सब्सकाइब का बटन और घंटि का बटन जरूर दबाएब नमस्कार दोस्तों सभी दिदिय और बहनों को मेरा नमस्कारँ दोस्तों सबसे पहले आपको 9 वर्स2024 की हारदिक सुप primarily उम्मीद करता हूँ और आसा करता हूँ कि आप सभी बहने दीदियां और सभी इस मेरे यूटूब चैनल के परिवार सदस से खुश हाल रहेंगे 2024 आपके लिए बेहद सुखद और मंगल में होगा निवेदन करता हूँ कर आप चैनल पर नए हैद वीडियो को लाइक करेंगे चैनल को जरू सबस्काइब करेंगे क्योंकि अपनी इस चैनल पर में तरह तरह की अपडेट तरह की नए समाच्वार और खबर लेकर आता रहता ह है दोस्तों आपको बता तो इस सभी कामों का जिम्मा मर रेगा मिट, मर रेगा करावी के माद्यम से, मर रेगा की बजट से कराये जाएगा उत्तरपदेष के सीएम योगी आदित तिनाथ एसियन गेम्स में उत्तरपदेष की खिलारीयों के प्रदसल से काफी खुशे हैं कि प्रदेश में हमारी सरकार भी खेल और खिलारियों को पुत्साहित कर रही है इसके लिए अब यूपी के हर गाव में खेल का मैदान ब्लॉक अस्तरपर मिनी स्टेडियम जन्पदस्तरपर स्टेडियम का निर्मार करार है यूप और यूतिया खेलो इंडिया कारिकरम के तह जुआ है किस तरीके से उत्रप्रदेश में है ने कि ने किन पूरे देश में सहरा इंडिया को लेगे है समय पर नहीं नहीं खबरे अपनी इस चैनल पर लेकर आता रहता हूं किस तरीके से सहरा इंडिया रिफन्ड क्लेंग की टेंशन दूर हो चُकी है और जो भी सहरा इंडिया के तहट पैसा पा चुके उनके लिए बहुत-बहुत बहुत बधाई और जिलों को पैसा नहीं मिला वो लोग जल से जल्दी हैं काम करके आसानी से पैसा पा सकते हैं तो हम लोग वीडियो में आगी चलते हैं और देखते हैं कि सहरा समूह में करोडो निवेसको का पैसा वापस दिलाने के लिए सहरा रिफन पोर्टल की सुरूवात की गया इसके जरीए निवेसको को पैसा वापस मिल भी रहे हैं कर सकते हैं किस तरीके से 45 दिनों में आपका पैसा वापस होगा और अगर वापस नहीं हो रहा है तो क्या करना कैसे करना है इस चीज को भी मैं आपको बता देता हूं रिफन क्लेम करने के लिए आपको चार कागजात की जवत पड़ेगी नंबर एक मेंबर्सिप नंबर नंब पतिनाधार कार जो आपकी किसी मोबाइल नंबर से जुड़ा हो नंबर चार सेटिफिकेट या बहेंग पास्पोक अब सहारा रिफन पोर्टल के माध्यम से आपको रिसब्मिशन करना है रिसब्मिशन के वीडियो का लिंक में डिस्किप्शन में दे दूगा वहां जाकर आप देख सकते हैं उसमें step by step बताया गया है किस तरीके से आप अपना सहारा रिफन्ड रिसब्मिशन क्लेम करेंगे ताकि आपके फॉर्म भरने के बावजुद भी अगर पैसा नहीं आ है तो पैसा आ जाएगा रिसब्मिशन किसको कराना वो भी मैं आपको बता देता हू दोस्तों आपको बता दूँ कि जब आप सहारा इंडिया रिफन्ड पोर्टल के माध्धम से क्लेम किये थे और कोई गलती हो गई थी तो परिशान होने की ज़रुत नहीं आप फिर से सहारा इंडिया रिफन्ड पोर्टल पर जाकर रिसब्मिशन कराके अपने अकाउंट न लिखनी और जानने को मिल जाएगा हम लोग चलतें अगली ख़बर की तरफ दोस्तों अगली जानकारी हैं जानकारी हैं स्वैमसाता समुन से जुड़ी हुई जानकारी है कि जाधातर हमारे सस्क्राइबर कमेंट कर चुके हैं कि सर सेल्फ हेल्प गृूप की लिस्ट कैसे स्वेमसाता समूह की लिस्ट कैसे चेक करें कई सारे भाई और बहन है जो लोग स्वेमसाता समूह बना दिये हैं अपना form ब्लॉक पर जमा कर दें लेकिन उनकी website पर लिस्ट में नाम नहीं दिख रहा है तो मैं आपको बता दूँ आप किसी भी ग्राम पंचाय से किसी भी गाउं से क्यों नहीं अगर आपका समूह बना है तो किननं इसके दोरे आप अपने समूह को विस्तार से देख सकते हैं तो आये विडियो में आगे हम लोग देखते हैं साहिमसाता समूह की लिस्ट कैसे चेक करें सबसे पहले आपको अपना समों ओनलाइन देखने के लिए सरकार की आधिकारिक वेबसाइट nrlm.gov.in को खोलना होगा यदि आप सीधे वेबसाइट पर पहुंचना चाहते हैं तो डिस्किप्शन में लिंक है उस लिंक पर किलिक करके वहां पहुंच सकते हैं इतना ही नहीं आपको लास्ट फाइनल लिंक भी दिया गया जिसमें किलिक कहने के बाद सिवा आपको अपना जिला अपना जनपत और अपना ग्राम पंचायत या ब्लॉक चूच करके यानि चुन के आप सीधा अपना नाम भी देख सकते हैं लेकिन आपको अगर स्टेप इनरलम डेटाविश पर किलिक करना डेटाविश पर किलिक करने के बाद आपके सामने यह खुल जाएगा इसके बाद खुलने के बाद अब आप अपनी जनपत को सेलेट कर सकते हैं जनपत में जिले में जितने भी ब्लॉक है उस ब्लॉक का चेन करने के बाद सीधा ग्राम का नाम पे क्लिक करेंगे जितने स्वयमसाता समू रइस्टर हैं वो सारी स्वयमसाता समू आपको दिख जाएंगे अगर आपको कहीं भी कोई समस्या आ रहे डिस्किप्शन में एक वेब्शाइट के लिंक के देदूगा वहाँ पर आप क्लिक करके कम्प्लीट समू की डिटेल देख सकते हैं का आपकी गाउं में कितनी समू रइस्टर हैं दोस्तों आपको यह भी कहना चाहते हूं सभी देदियो और बहन सि निवेदन कहना चाहता हुँ कभी भी एक ही नाम का स्वयमसाता समू नहीं बनाइए वहाँ पर कई बार अगर आपको सरकार कोई अनुदान देती है कोई पैसा देता है तो वहाँ पर समस्या होना वाजिब है अगर एक ही नाम के दो समू है तो पैसा किसको मिलेगा और क्यों मिलेगा और कैसे मिलेगा ये समस्या बनके निकल के सामने आती है आपको कुछ नहीं क संका कि कमेंट कीजिए मैं हरे कमेंट को पढ़कर उसमें के स्पेसल वीडियो बनाता हूं निवेदन करता हूं जानकारे इच्छले की वीडियो को लाइक करेंगे धन्य बाद दोस्तों यूटूब चैनल को सब्सकाइब करें लिए दबाएं सब्सकाइब का बटन और घंटी का बटन जरूर दबाएं